यार आपने अपने पड़ोसी को बोल दिया, पड़ोसी के कुत्ते को बोल दिया, राह चलते अजनबी को बोल दिया, पेड़ से बोल दिया, और अपने बॉस को तो आप अपसेट करना अफोर्ड ही नहीं कर सकते हो, तो बॉस को तो बोलना ही पड़ेगा, it's very normal for you. अपनी गर्लफ्रेंड से बोल दिया, बॉयफ्रेंड से बोल दिया, पूरे जहां से बोल दिया, बोला तो किसे नहीं? अपनी मम्मी को, पापा को, भाई को, बहन को, बेटे को, बेटी को, बीवी को और दोस्त को। क्यों? क्योंकि ये तो फैमिली है और फैमिली में फॉर्मेलिटी किस बात की? Right? Wrong. Just acknowledge their presence, their silent support system in your life and normalize. Normalize saying I love you, I'm sorry and thank you to them as well. यार जिस चीज़ को हम फ्री में दुनिया में बांट रहे हैं उसे घर वालों के लिए महंगा किसने किया और क्यों और कब? Ask these very important questions to yourself and don't make it conditional. Say I love you too, like just like that. ये टू शब्द को ना कंडीशनल ना बनाए, ऐसे ही बोल दें। और मेरे शब्दों में मत जाइए। जब आप ये बोल दें अपने घर वालों को तो वहाँ से एक बार पलट के ज़रूर देखिएगा, उनके चेहरे की चमक आपको बता देगी कि आपके शब्दों का जादू कितना गहरा है। Normalize. Hug them just the way you hug your colleagues, your boss, and other people you keep impressing. <laughs> You know it. So do it. और अब ये घर वालों के लिए है। घर वाले भी बात बात पे एक्सपेक्ट ना करें कि इसने मुझे आज आई लव यू नहीं बोला, आई एम सॉरी नहीं बोला, थैंक यू नहीं बोला। So what? That's okay. Normalize this behaviour as well. कल तो बोला था, परसों तो बोला था, हैबिट में तो है। आप आगे से बढ़ के पूछ लो कि बेटा खाना कैसा बना है, टाइम पे खाया, आपको जो प्रेजेंट मैंने दिया था वो कैसा लगा। आस्क क्वेश्चंस। अगर कोई सामने से नहीं बोल रहा है आप पूछ लो। उम्मीदें मत करो क्योंकि ये बहुत स्लिपरी स्लोप है, गिर जाओगे, फिसल जाओगे, चोट आप ही को लगने वाली है। Don't put yourself into that position, in that position, sorry. And you know what, आज ही से करें।